नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर कृष्णा चोधरी कॉस्मेटिक सर्जन कॉस्मेटिक लेजर सर्जेरी सेंटर प्रसाच्यमबस करवे रोड पुणे भारत यहां प्रैक्टिस करता हूं आप मेरे वीडियो कई सालों से यूट्यूब पर देख रहे हैं आज भी देखिए यह वीडियो क्लिप और आपका अभिप्राइज दे धन्यवाद दोस्तों इस मैला का प्राब्लम यहां है कि उनकी प्रेग्नस के बाद ब्रेश की साइज कम हो गई और ब्रेश ऐसी खाली खाली लगती है उसको उभार नहीं है प्रोजेक्शन नहीं तो उन्हें वो जितना हो सके बढ़ा के चाहिए तो ब्रेश फैट इंजेक्शन करने का नहीं लिया गया देखिए साइट से दोनों साइट से थाइज में बटच में फैट निकाली गई जब ब्रेश में फैट बरना है तो बहुत ज़्यादा फैट लगती है क्योंकि वो फिल्टर करने के बाद उसे इस्तिमाल करते तो और उसका क्वांटिटी घट जाता है देखो कंटेनर में फैट जमा हुई है और नीचे फ्लूइड निकल क्या रहा है निकलने के बाद इसमें से फैट छोटे सीरिज में निकाली जाती है और वो इंजेक की जाती है यह सारा प्रोसिजर नॉन टच मेथर से होता है कहीं पे भी फैट को डैमेज नहीं होती है और चोटा सा कैनुला इस्तेमाल करते हुए बारिक पंक्चर में से ब्रेस में देखो लाइन्स लखी रहे हैं उस प्रकार फैट इंजेक की जाते हैं मल्टी लेयर मल्टी प्लेन ग्रिट पैटन में उससे फैट के जो छोटे छोटे पार्सल्स है वो अच्छे टिकते हैं ऑपरेशन के बाद छे मेंने परिणाम देखिए कि साइज बढ़ा हुआ है यूनिफर्मली अच्छी तरह से एपेरेंस आया है और फैट ज्यादा एपसॉर्ब नहीं हुई है धन्यवाद दोस्तों झाल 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 झाल